आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ कच्चे चावल, कच्चे आलू और सूजी की एकदम यूनिक रेसिपी। शायद आज से पहले इसको आप सबने ट्राई किया होगा। खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैं ली हूँ चावल का आटा और यहाँ पे सूजी ली हूँ, बारीक सूजी है, आधा कप सूजी ली हूँ और एक कप चावल का मैं आटा ली हूँ। तो सौ ग्राम चावल का आटा है और पचास ग्राम सूजी है। तो यहाँ पे मैं ले ली हूँ आधा आधा करके और यहाँ पे दो आलू ली हूँ, कच्चा आलू है, इसको मैं छील के और साफ़ करके धो के मैं ले ली हूँ। अब आलू को क्या करना है, इसको कट करना है। आप अपने हिसाब से किसी भी शेप में इसको कट कर लीजिए। यहाँ पे मैं गोल गोल कट कर रही हूँ, जैसे पकौड़ियाँ तलते हैं ना, उसी तरह से मैं इसको कट कर ले रही हूँ। क्योंकि ये छोटे छोटे पीस में कट करके उबालने पे आलू बहुत अच्छा से उबला भी जाती है और बहुत अच्छा से इसमें टेस्ट भी आती है। अब वैसे खड़े खड़े आलू भी अगर उबाल के लेना चाहती हैं तो खड़े आलू भी उबाल के आप ले सकती हैं। अब चलिए गैस की तरफ़ तो गैस पे यहाँ पे मैं रख दी हूँ एक भगोना। तो भगोने में मैं आलू रख दी हूँ और एक गिलास में उसमें पानी डाल दूँगी। पानी मैं ज़्यादा नहीं डालूँगी क्योंकि आलू मैं कट करके ली हूँ और इसको मैं 10 मिनट के लिए ढक के रख दूँगी। 10 मिनट के बाद मैं चेक करके देखूँगी आलू कितना पका है। तो देख सकते हैं फ्रेंड, आलू एकदम पक गई है, मतलब हो गई है। इसको मैं दबा के दिखा रही हूँ। इससे बहुत ही अच्छी टेस्ट आती है। अगर आप आलू उबाल के बना रही हैं तो उतना अच्छा टेस्ट नहीं आएगा जितना अच्छा टेस्ट आता है ऐसे उबाल के बनाने में। तो आलू को मैं यहाँ पे छान ले रही हूँ कि ताकि पानी जो है सब निकल जाए और थोड़ी सी मैं इसमें डाल दूँगी ठंडा पानी कि जो स्टार्च लगे रहते हैं आलू में सब निकल भी जाएगी और आलू मेरी ठंडी भी हो जाएगी। तो इसलिए मैं पानी थोड़ी डाल दे रही हूँ। अगर आप पानी नहीं डालना चाहती हैं तो मत डालिए पानी, वैसे ले लीजिए। तो यहाँ पे मैं रख दे रही हूँ आलू को थोड़ा ठंडा होने के लिए और आगे की तैयारी कर लेती हूँ। उसके बाद यहाँ पे मैं गोल गोल साइज़ के प्याज कट करके ले ली हूँ और गोल गोल साइज़ में ले ली हूँ टमाटर और एक हरी मिर्च ले ली हूँ और थोड़ी सी धनिया की पत्ती ले ली हूँ। जैसे सलाद बनाते हैं गोल गोल काट के, उसी तरह से आप काट के प्याज और टमाटर ले लीजिए। यहाँ पे मैं चटपटा सा स्वाद देने के लिए ली हूँ रेड चिल्ली सॉस एक चम्मच और एक चम्मच मैं ली हूँ टमाटर केचप और यहाँ पे ली हूँ रेड ग्रीन चिल्ली सॉस एक चम्मच है और सोया सॉस है एक चम्मच। एक एक चम्मच मैं ले ली हूँ और उसके बाद मैं यहाँ लूँगी मैं स्वाद अनुसार नमक। जम नमक ज़्यादा नहीं डालनी है क्योंकि सॉस में भी नमक रहती है। उसके बाद आलू ठंडी हो गई है तो आलू को मैं मैश कर लूँगी इसको एकदम मैश कर लेना है ताकि स्मूथ जैसे पेस्ट रहती है उसी तरह से ये बन जाए। क्योंकि खड़ा आलू रहेगा तो अच्छा रेसिपी नहीं बनेगी, इसलिए ये एकदम स्मूथ पेस्ट की तरह इसको मसल दीजिए। तो यहाँ पे मैं ले ली हूँ, देखिए कितना स्मूथ एकदम पेस्ट बनके तैयार हो गई है। तो इसको मैं एक कटोरी से मैं नाप के दिखा रही हूँ कितनी है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि एक कटोरी है, मतलब फुल नहीं भरी है, थोड़ी सी कम है। तो यहाँ पे मैं ले ली हूँ एक कटोरी उबला हुआ आलू। और उसके बाद आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो आलू को मैं मिक्सिंग बाउल में रख दूँगी और उसके बाद मैं यहाँ पे मैं ऐड करूँगी नमक स्वाद अनुसार। और उसके बाद मैं यहाँ पे ली हूँ चावल का आटा। चावल का आटा मैं यहाँ पे एक कटोरी डाल दूँगी और थोड़ा सा मैं उसमें से बचा ली हूँ। और सूजी मैं डाल दूँगी एक कटोरी और थोड़ी सी सूजी भी मैं बचा दी हूँ। अगर स्टीपिंग ज़्यादा गीली होगी तो मैं डाल दूँगी, अगर ठीक रहेगी तो नहीं डालूँगी। इसके बाद आलू में अच्छा से मिक्स करेंगे हाथों से। तो उसके बाद में थोड़ी थोड़ी पानी डाल के उसको आटा की तरह उसको सानेंगे। ये आलू की जो स्टीपिंग है सख्त नहीं होनी चाहिए, एकदम मुलायम होनी चाहिए ताकि हमारी नाश्ता बहुत ही यूनिक बने। तो इस तरह से थोड़ी थोड़ी पानी डालते हुए इसको साननी है ताकि अच्छा से हमारी आटा की डो लग के तैयार हो जाए। तो देख सकते हैं फ्रेंड कितनी अच्छा से ये सना के अच्छा से रेडी हो जा रही है और कितना अच्छा से सना गई है। इसको पाँच मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देते हैं। पाँच मिनट के बाद देखिए एकदम फूल के एकदम कितना अच्छा से तैयार हो गई है। बस इसकी कंसिस्टेंसी इतनी चाहिए, ज़्यादा सख्त नहीं चाहिए, बस ऐसे ही नरम और मुलायम आटा चाहिए। नाश्ता के लिए एकदम परफेक्ट है। तो यहाँ पे मैं ली हूँ थोड़ी सी तेल, आप तेल की जगह घी का भी यूज कर सकते हैं। अब थोड़ी सी यहाँ पे लोई लेना है और उसके बाद में हाथों की मदद से उसको गोल करनी है। उसको गोल गोल करना है, हाथों से उसको एक शेप देनी है, जैसे गोली रहता है ना उसी शेप का बनाना है। उसके बाद मैं दूसरी ले ले रही हूँ थोड़ी सी आटा और उसके बाद हाथों से उंगलियों से उसको धीरे धीरे उसको गदोरियों में रख के उसको एक गोल आकार में उसको बनाना है।
तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड कितनी अच्छा से बन जा रही है। तो ऐसे ही सभी नाश्ता को बना के रेडी कर लेनी है। अब इस गोली को शेप देने के लिए यहाँ पे मैं ली हूँ कद्दूकस। और कद्दूकस लेने के बाद मैं ली हूँ चावल का आटा है ये। आप चावल के आटा की जगह मैदा भी ले सकते हैं या गेहूँ का आटा भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे गोली को थोड़ा सा लगा दीजिए चावल का आटा, उसके बाद कद्दूकस पे रखिए और किसी बोतल से आप पेप्सी का बोतल भी ले सकते हैं या पानी का बोतल ले सकते हैं, रख के और धीरे से उसको दबा के उसको निकाल लीजिए। इसी तरह से दूसरा भी नाश्ता बनानी है, थोड़ी सी लगानी है चावल की आटा, कद्दूकस पे रखनी है और उसको किसी भी बोतल से उसको दबाते हुए उसको धीरे से दबाना है, उसके बाद निकाल लेनी है। देखिए कितनी अच्छा से नाश्ता बनके तैयार हो गई है। तो देख सकते हैं फ्रेंड कितनी अच्छा से बनके तैयार हो गई है और बहुत जल्दी बन भी जाती है। इसका शेप देख सकती हैं कितना अच्छा, कितना सुंदर लग रही है देखने में, उतना ही अच्छा खाने में लगता है। तो यहाँ पे मैं रख दी थी पहले से पानी गर्म होने के लिए और पानी गर्म हो गई है, मतलब उसमें से देखिए भाप निकलने लगा है, पानी खौलने लगा है। तो वहाँ पे सभी नाश्ता को मैं डाल दी हूँ और 10 से 15 मिनट तक इसको फ्लेम तेज़ रखिएगा गैस का, और उसके बाद 10 से 15 मिनट तक इसको उसमें उबालना है पानी में। उसके बाद धीरे से उसको थोड़ा सा हिला डुला दीजिए ताकि नीचे चपके ना, वैसे चपकेगा नहीं, नाश्ता बहुत ही अच्छा बनके तैयार होगी। तो धीरे से थोड़ा सा मैं दबा दी हूँ, 10 से 15 मिनट हो गई है। उसके बाद मैं थोड़ा चेक कर लेती हूँ। देखिए सभी नाश्ता फूल फूल के ऊपर आ गई हैं। देख सकते हैं फ्रेंड ऊपर कितना ऊपर आ गया है। तो इसी तरह से बना लेनी है, एक चम्मच से दबा के देख लेनी है। तो देख सकते हैं कितना अच्छा से बन के तैयार हो गई है। तो इसको अब निकाल लेनी है एक प्लेट में। गैस को मैं बंद कर दी हूँ। अब इसको छान के एक प्लेट में निकाल लेनी है ताकि आगे की तैयारी कर सकें। तो एक प्लेट में इसको मैं निकाल ले रही हूँ छान के। आप इसको ऐसे भी खा सकती हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है ठंडा होने के बाद। अब चलते हैं आगे की तैयारी कर लेते हैं एक चटपटी टेस्ट देने के लिए। तो यहाँ पे मैं रख दी हूँ पेन, पेन में तेल डाल दी हूँ। आप कोई भी तेल ले सकते हैं। तेल में दो चम्मच डाली हूँ और तेल गर्म हो गई है तो मैं कटा हुआ प्याज डाल दे रही हूँ। और उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी कटा हुआ टमाटर। टमाटर मैं गोल शेप में काटी हूँ, गोल शेप में बहुत ही अच्छी लगती है। उसके बाद हरी मिर्च डाल दी हूँ एक कटा हुआ। उसके बाद में चार से पाँच मिनट तक इसको चलाएँगे कि टमाटर और प्याज सॉफ्ट हो जाए। पूरी तरह से इसको सॉफ्ट नहीं करनी है, बस थोड़ी सॉफ्ट हो जाए ताकि थोड़ा क्रंची क्रंची भी लगे। उसके बाद में ये जो नाश्ता बना है ना, ये नाश्ता उसमें डाल देनी है। नाश्ता डालने के बाद इसमें हम डालेंगे मैगी मैजिक मसाला एक पैकेट। आप किसी भी कंपनी का मैगी मैजिक मसाला ले सकते हैं और डाल सकते हैं। तो इससे बहुत ही टेस्टी लगता है और चटपटा बनके तैयार होती है। उसके बाद छोटी चम्मच डाल दे रही हूँ हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच मैं डाल दे रही हूँ रेड चिल्ली फ्लेक्स, अगर तीखा खाते हो तो। उसके बाद स्वाद अनुसार नमक मैं डाल दे रही हूँ, नमक ज़्यादा नहीं डालनी है क्योंकि नमक पहले भी पड़ी है। इसमें चटपटा सा फीलिंग देने के लिए इसमें डाली हूँ मैं सोया सॉस एक चम्मच है और एक चम्मच मैं डाल दी हूँ टमाटर केचप और एक चम्मच भर के मैं डाल दूँगी रेड चिल्ली सॉस। अगर रेड चिल्ली सॉस आपके पास नहीं है तो स्किप कर सकते हैं। और एक चम्मच भर के मैं डाल दूँगी ग्रीन चिल्ली सॉस। अगर आपके पास इसमें से अगर कोई भी सामान नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। टमाटर केचप है और मैगी मैजिक मसाला है, उसको डाल के बनाइए, उससे भी बहुत टेस्टी लगती है। और यहाँ पे मैं चार से पाँच मिनट तक इसको अच्छा से गैस का फ्लेम तेज कर देंगे और चार से पाँच मिनट तक इसको इसी तरह से चलाएँगे। इसको अच्छा से चलाएँगे ताकि अच्छा से मसाला भी रोस्ट हो जाएगा और अच्छा से हमारी नाश्ता बनके तैयार हो जाएगी। गैस का फ्लेम अब बंद कर देंगे और इसके बाद धनिया की पत्ती डाल के एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड, हमारी नई नाश्ता बनके तैयार हो गई है आलू, सूजी और चावल की आटा की। एकदम यूनिक रेसिपी है, हमने इसको एक नए अंदाज में बनाया है, एकदम डिफरेंट तरह की इसकी स्वाद आएगी। तो आज की रेसिपी आप लोग को कैसी लगी ज़रूर से बताइएगा। इसको टिफ़िन में दीजिए, बच्चे लोग को बहुत ही पसंद से खाएँगे और एकदम टिफ़िन को साफ़ करके आएँगे। इसको आप ऑफिस में भी दे सकते हैं और इसको आप लंच और डिनर दोनों समय खा सकते हैं। तो आज की रेसिपी हमारी आप लोग को कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। अब मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।